Hello everyone, welcome to learning book. Learning book पे आप सभी का स्वागत है। Learningbook के इस वीडियो में हम 25 January 2021 से संबंधित Current Affairs के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। अपने क्वेश्चन के डिस्कस, डिस्कशन की शुरुआत की जाए उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि Learningbook को अपना सपोर्ट दें और जो हमारी वीडियोज़ हैं उनको अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर करें। जो नए व्यूअर्स आज चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, जिससे जो भी नई वीडियोज़ चैनल पे अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। और आपकी कोई क्वेरीज हो Current Affairs से रिलेटेड या फिर कोई अन्य क्वेरीज तो आप उसे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हो, उसका प्रॉपर तरीके से आपको आंसर किया जाएगा। पिछले वीडियोस में कुछ लोगों ने पीडीएफ की बात की Current Affairs से रिलेटेड जो वीडियो बनते हैं उनके पीडीएफ के लिए, तो मैं उनको बताना चाह रहा हूं कि आप Learningbook का एक टेलीग्राम चैनल है उसको अभी ज्वाइन कर लो। अभी उस पर सिर्फ 70 मेंबर्स हैं। जिस दिन उस पर 100 मेंबर्स कंप्लीट हो जाएंगे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देंगे वहाँ पे। तो आप उसे ज्वाइन करो और जल्दी से जल्दी उसको 3 डिजिट का कर दो। टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक आज आपको कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिलेगा, तो आप वहाँ से ज्वाइन करो और आपको इसका क्या किया जाएगा कि आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराया जाएगा जब भी हमारे मेंबर्स 100 कंप्लीट हो जाएंगे तब 100 मेंबर के बाद ही हम पीडीएफ प्रोवाइड कराना शुरू करेंगे। आइए फिर शुरुआत करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न के साथ। आज का पहला प्रश्न है, गुजरात सरकार ने हाल ही में ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? ड्रैगन फ्रूट ये एक फल है, ये मेनली अमेरिका का फल है, मतलब अमेरिकन इंडिजिनस है, वहाँ की उत्पत्ति है इसकी, लेकिन नाइन्टीज़ में ये इंडिया में लाया गया था और अभी इसका उत्पादन प्रोडक्शन इंडिया में भी अच्छी तरीके से होने लगा है और ख़ास करके गुजरात के एरिया में जो वहाँ का क्लाइमेट है वो ड्रैगन फ्रूट के लिए फेवरेबल है, तो वहाँ अच्छी पैदावार इसकी होती है। लेकिन इसका नाम बदलते हुए गुजरात सरकार ने अभी कमलम फ्रूट कर दिया है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अब ड्रैगन फ्रूट को गुजरात में कमलम फ्रूट के नाम से जान लेंगे और मेनली ये अमेरिकन इंडिजिनस फल है। इसका जो जीनस है उसको हाइलोसीरॉस बोलते हैं। ड्रैगन फ्रूट अब कमलम फल के नाम से जाना जाएगा, तो आप ये समझ लो कि कमलम फल इंडिया में महंगे फलों में से एक है और कई सारे हेल्थ बेनिफिट हैं इसमें, खास करके ये इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पर यूज़ किया जाता है। कमलम फल की आपको मैं पिक दिखा देता हूँ। ये है कमलम फूल फल की पिक, आप देख सकते हो, जिसका पहले नाम था ड्रैगन फ्रूट। इसका नाम गुजरात सरकार ने अभी कन्वर्ट कर दिया है, बदल दिया है कमलम फल के नाम से। तो इससे आप याद रखोगे। देखो इसमें स्पाइक निकले हुए हैं, ये कांटे निकले हुए हैं, तो इसको कैक्टस फ्रूट भी कहीं-कहीं पे बोलते हैं।
आइए मूव करते हैं अपने अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केंद्र सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को किस दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है? अब नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को पराक्रम दिवस के रूप में भारत में मनाया जाएगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 January को हुआ था और इसी दिन को अब हम प्रत्येक वर्ष पराक्रम दिवस के रूप में मनाएंगे। और 23 January 2021 नेताजी की ये 125वीं जयंती थी, 125th जयंती थी और इसी उपलक्ष्य में ये घोषणा की गई केंद्र सरकार के द्वारा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने जब हम ब्रिटिशर्स के खिलाफ अपनी आज़ादी के लिए लड़ाई कर रहे थे उस समय आज़ाद हिंद आज़ाद हिंद फौज की स्थापना करी थी। और ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज है जिसने सबसे कम 25 पारी में 1000 रन बनाने वाला भारतीय बल्लेबाज ये बन गया है? देखो, इससे पहले ये 32 इनिंग्स में 1000 रन बनाया था महेंद्र सिंह धोनी ने। 32 पारियों में 1000 रन बनाया था महेंद्र सिंह धोनी ने। उनका रिकॉर्ड तोड़ते हुए अब ऋषभ पंत ने मात्र 27 पारियों में 1000 रन बनाया है। और ये किस चीज़ की बात की जा रही है? ये टेस्ट मैच की बात की जा रही है। 32 पारियों की टेस्ट मैच में महेंद्र सिंह धोनी ने बनाया था 1000 रन और सिर्फ 27 मैच का इस्तेमाल करते हुए ऋषभ पंत ने ये बना दिया है 1000 रन। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत ने सबसे पहले निम्न में से किस पड़ोसी देश को डेढ़ करोड़ वैक्सीन कोविशील्ड के डोज अनुदान सहायता के तहत उपहार किया है? कोविशील्ड का डेढ़ करोड़ का जो वैक्सीन है जिसका नाम है कोविशील्ड, इसको उपहार के तौर पे दिया है भारत ने भूटान को। भूटान हमारे देश का नेबर कंट्री है और इसका बॉर्डर सिर्फ दो कंट्रियों को टच करता है, एक तो चाइना और एक इंडिया। तो आप समझ सकते हो कि ये हमारे इंडिया के लिए कितना महत्वपूर्ण कंट्री है। और भूटान की राजधानी थिम्पू है। बात करते हैं भारत में Covid vaccine की। इंडिया में दो Covid vaccine इस समय इमरजेंसी यूज़ के लिए गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है। एक का नाम है कोविशील्ड और एक का नाम है कोवैक्सीन। कोविशील्ड ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनिका इनके द्वारा बनाया गया है, लेकिन इसके निर्माण का जो निर्माण करने के लिए जिस कंपनी को इन्होंने चुना है वो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो कि पुणे में स्थित है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और ये हमारे देश के पूना में स्थित है। तो कोविशील्ड जिसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनिका ने बनाया है, उसका मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ पुणे। तो कोविशील्ड को एक तो मिला है इंडिया में इमरजेंसी यूज़ के लिए परमिशन, दूसरा है कोवैक्सीन जिसे भारत बायोटेक नाम की कंपनी ने बनाया है और भारत बायोटेक कंपनी हमारी इंडिया की कंपनी है। और एक वैक्सीन की बात और कर लेते हैं, एक वैक्सीन है फाइज़र की वैक्सीन। फाइज़र और biotech company, BioNTech company, Pfizer ये अमेरिकन कंपनी है, बायोएनटेक ये जर्मन कंपनी है। दोनों ने मिलकर इसे बनाया है और डब्ल्यू एच ओ ने इसे अप्रूव्ड किया है। अभी तक ये एकमात्र वैक्सीन है जिसे डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव्ड किया है। और फाइज़र की वैक्सीन को अमेरिका, यूएस और जर्मनी में भी इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूव्ड कर दिया है वहाँ की गवर्नमेंट ने। हम क्या कर रहे हैं, हमारा देखो अभी भूटान को हमने डेढ़ करोड़ वैक्सीन कोविशील्ड के डोज को एज अ गिफ्ट दिया है उन्हें, मतलब उसका पैसा हमने नहीं लिया। हमारी पॉलिसी है नेबरहुड फर्स्ट, मतलब पड़ोसी पहले, सबसे पहले हम अपने पड़ोसियों के लिए आगे आते हैं। उसी पॉलिसी के तहत भारत ने कुल नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान, मालदीव, श्रीलंका, ब्राज़ील, इन देश, सॉरी देखो भारत ने कुल नौ देशों को अभी तक कोविशील्ड की वैक्सीन भेजी है, जिसमें से भूटान को उपहार के तौर पे दिया है, नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार, मालदीव और श्रीलंका, इन कंट्रियों को भारत ने इसका चार्ज करके दिया, मतलब कि पैसे लेके दिए हैं। और फिर ब्राज़ील, मोरक्को और सेशल्स, इन देशों को भी भारत ने वैक्सीन भेज दिया है। इंडिया से करीब 92 कंट्रीज़ ऐसी हैं जो लगातार इंडिया से कांटेक्ट बना रही हैं वैक्सीन के लिए, क्योंकि हमारे देश ने वैक्सीन का जो प्राइस है वो काफ़ी कम रखा है ताकि इसकी पहुंच अधिक से अधिक लोगों तक हो सके। और यहाँ तक कि ब्राज़ील के जो प्रेसिडेंट हैं जायर बोलसोनारो, उन्होंने हनुमान जी के साथ, हनुमान जी को संजीवनी लेके उड़ते हुए अपने ट्विटर हैंडल पर ये पोस्ट किया था और इंडिया को थैंक यू बोला था, क्योंकि इंडिया ने ब्राज़ील को कोविशील्ड का डोज वहाँ अपने वहाँ से बाय फ्लाइट भेजा था। यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस परेड में फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला निम्न में से कौन बन गई? फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला बनी है Bhavna Kant. Option B correct हो जाएगा। देखो कोविड सॉरी 26 January रिपब्लिक डे पे आपको एक स्पेशल वीडियो कल प्रोवाइड कराया जाएगा। हालांकि ये थोड़ा लेट चल रहा है, कल 29 होगी तो हम 26 को आपको स्पेशल 26 January का वीडियो प्रोवाइड कराएंगे 29 को। मैंने आपको बताया था कि मुझे फीवर था जिसकी वजह से वीडियो को अपलोड नहीं किया जा सक रहा था और मैं रिकॉर्डिंग करने की स्थिति में नहीं था, मेरी तबीयत ख़राब थी। तो अभी 26 का स्पेशल वीडियो आपको 29 को मिलेगा, जिसमें गणतंत्र दिवस से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी को कवर किया जाएगा। और आप उस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, क्योंकि वो काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो होगा और 26 जनवरी की से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी आएंगे। उस वीडियो से किसी भी एग्ज़ाम में दो से तीन क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर पूछा जाता है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे भावना कांत हैं, जिन्होंने गणतंत्र दिवस परेड में फाइटर प्लेन उड़ाने वाली ये भारत की पहली महिला बनने का गौरव हासिल किया है। फिलिस्तीन ने कितने वर्षों बाद साल 2021 में अपना पहला राष्ट्रीय चुनाव आयोजित करने की तैयार तैयारी की है? देखो, फिलिस्तीन में इसके पहले 2006 में इलेक्शन हुआ था और 2014 सॉरी 2021 में नेक्स्ट इलेक्शन होगा। तो अभी 14 सालों के बाद फ़िलिस्तीन इलेक्शन कराने जा रहा है अपने वहाँ पे। ये घोषणा की फ़िलिस्तीन के राष्ट्रपति महमूद अब्बास ने और मई 2021 से जुलाई 2021 के बीच ये इलेक्शन होगा और अगस्त में इसका रिजल्ट आउट किया जाएगा। इजराइल और फ़िलिस्तीन के बीच युद्ध कारणों की वजह से फ़िलिस्तीन में इलेक्शन नहीं हो पाया पिछले 14 वर्षों से। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जनवरी 2021 तक व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण यानी कि personal protection equipment kit, PPE kit आप अब समझ भी चुके होंगे क्योंकि ये काफ़ी दिनों से चर्चा में है, जिसे पहन के आपने देखा होगा न्यूज़, सोशल मीडिया हर जगह पे कि डॉक्टर लोग जब भी कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड कोई भी वर्क करते हैं या पेशेंट से मिलते हैं तो वो पीपीई किट पहने होते हैं, जिसमें हंड्रेड परसेंट उनको सुरक्षा दी जाती है ताकि वो उनको कोविड नाइन्टीन का इन्फेक्शन ना हो सके। क्वेश्चन ये है कि पीपीई किट और सूट का सबसे बड़ा निर्माता देश कौन सा है जनवरी 2021 तक के डेटा के हिसाब से? तो ये है चाइना। चाइना ने 2021 जनवरी तक अभी तक मतलब सबसे अधिक पीपीई किट का एक्सपोर्ट करा है और साथ ही साथ मैन्युफैक्चरिंग भी की है। आने वाले समय में अगर आप ये सोचो देखोगे कि भारत ने सबसे अधिक वैक्सीन को एक्सपोर्ट किया है, क्योंकि हमारे पास सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि वर्ल्ड की बिगेस्ट वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ये हमारे देश में है और ये पुणे में है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया इसका नाम ही है। तो आगे आने वाले समय में ऐसा अभी देखो कोई डेटा तो ऐसा नहीं आया कि किस देश ने सबसे अधिक कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन को एक्सपोर्ट किया है, लेकिन आगे आने वाले समय में ये डेटा आता है तो हमारे देश का नाम पहले स्थान पे हो तो कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी, क्योंकि हमारे पास पूरे विश्व की सबसे बड़ी वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो कि भारत के पुणे में है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर प्रशासनिक सेवा में नए सिरे से लागू आयु सीमा क्या कर दी गई है? देखो, इसके पहले यहाँ पे 37 ईयर तक लोग जम्मू कश्मीर में अपना वहाँ का जो स्टेट गवर्नमेंट का लोक सेवा आयोग था उसका एग्ज़ाम दे सकते थे, लेकिन इसे कम करते हुए अब 32 ईयर कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर पहले अपना एक अलग स्टेट था, लेकिन अभी उसे धारा 370 हटाने के बाद यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया गया है केंद्र सरकार के द्वारा। तो अब वहाँ पे ये केंद्र सरकार ने ये निर्णय लिया है कि सैंतीस वर्ष नहीं, अभी बत्तीस वर्ष वहाँ कर दिया गया है प्रशासनिक सेवा के लिए आयु सीमा को, यानी कि पाँच वर्ष कम कर दिया गया है। भारत के विभिन्न राज्यों में जो प्रशासनिक लोक सेवा आयोग के लिए जो आयु सीमा है वो पैंतीस वर्ष से चालीस वर्ष है। उत्तर प्रदेश में ये चालीस वर्ष है। यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बत्तीस, यानी कि thirty two, option C correct हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में व्यापारियों के लिए one time settlement scheme for recovery of outstanding dues योजना को मंजूरी दी है? One time settlement scheme for recovery of outstanding dues योजना को मंजूरी दी है पंजाब गवर्नमेंट ने। इस योजना के तहत जो व्यापारी वर्ग है उनका जो, जो भी पैसा बकाया है स्टेट गवर्नमेंट का, उसके लिए वन टाइम सेटलमेंट योजना लागू की गई है, जिसमें वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट उनको कुछ रिलैक्स देगी और वो अगर वन एक बार में अपने सारे पैसे को जमा करते हैं, जैसे आप कोई बिजनेस कर रहे हो, आपका इलेक्ट्रिसिटी भी का बिल बकाया है, या फिर वैल्यू एडेड टैक्स जो आपको पंजाब गवर्नमेंट को देना होता है उसमें कोई बकाया है, या फिर वहाँ की नगर पालिका या नगर परिषद का कोई टैक्स बकाया है, या फिर किसी विकास प्राधिकरण जो कि पंजाब में है उसका कोई टैक्स बकाया है या कोई बिल बकाया है, तो इन सभी को एक ही योजना के तहत आप सेटलमेंट करने के लिए one time settlement scheme for recovery of outstanding dues योजना का लाभ ले सकते हो और पंजाब गवर्नमेंट में अपने सारे के सारे जो बकाया हैं उनको एक साथ सेटल करा सकते हो। इसी के उद्देश्य के, इसी उद्देश्य के साथ पंजाब सरकार ने इस योजना को लॉन्च किया है। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीआरए की भविष्यवाणी के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर क्या होगी? देखो, फाइनेंशियल ईयर 2022 इसका मतलब है ये शुरू होगा 1 अप्रैल 2021 से और 31 मार्च 2022 तक ये फाइनेंशियल ईयर का होगा। फाइनेंशियल ईयर 2022 तक ये होगा, ठीक। और इसके लिए क्या भविष्यवाणी की है, मतलब नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर, अभी हम किस फाइनेंशियल ईयर में, अभी हम फाइनेंशियल ईयर 2021 में हैं, तो फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए आईसीआरए ने भविष्यवाणी की है कि भारत का जो जीडीपी ग्रोथ रेट होगा वो 10.1% हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। और आईसीआरए ने भारत के लिए जो जीडीपी का प्रिडिक्शन किया है फाइनेंशियल ईयर 2021 में वो है माइनस एट परसेंट। आईसीआरए का फुल फॉर्म है investment information and credit rating agency. देखो, आईसीआरए ये मूडीज एसोसिएशन के साथ काम करती है। मूडीज का एसोसिएशन है आईसीआरए का। आईसीआरए हमारे इंडिया की कंपनी है और मूडीज ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है अमेरिका की, जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और आईसीआरए का हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा में। ऑप्शन बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने msme के डिजिटल परिवर्तन के लिए राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम एनएसआईसी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? एनएसआईसी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है भारतीय एयरटेल ने। एयरटेल कंपनी अब msme सेक्टर को डिजिटल बनाने के लिए एनएसआईसी के साथ समझौता किया है। एनएसआईसी का फुल फॉर्म है नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन और ये msme के लिए काम करता है। और नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन ये msme मंत्रालय के अधीन भी काम करता है। इसने जो भी msme यूनिट है इंडिया में, msme यूनिट मतलब medium small micro small medium enterprises, मतलब जो छोटे बिजनेस हैं, जो छोटे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैं, उनको msme सेक्टर के अधीन रखा जाता है। और इसका क्राइटेरिया मैंने आपको वीडियो में बताया है पिछले वीडियोस में कि किसको msme सेक्टर में कौन सा माइक्रो माना जाता है, कौन सा स्मॉल माना जाता है और कौन सा मीडियम माना जाता है। इसके अलग-अलग क्राइटेरिया हैं। आप पीछे की वीडियोस में जब देखोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कौन सा इंटरप्राइजेज, कौन सा बिजनेस किस किस श्रेणी में आता है। तो msme सेक्टर को डिजिटल बनाने के लिए एनएसआईसी यानी कि नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन ने भारतीय एयरटेल के साथ समझौता किया है। भारत में लगभग 60 मिलियन से अधिक msme की यूनिट है। हमारे msme मंत्री का नाम है नितिन गडकरी। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने 30वें राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 में अपनी प्रभावी ऊर्जा संरक्षण कार्यक्रम के लिए राज्यों के लिए जो नामित श्रेणी होती है उसमें प्रथम पुरस्कार जीता है? देखो, ये पुरस्कार दिया जाता है विद्युत मंत्रालय के द्वारा और इसमें रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जो भी राज्य अच्छे प्रदर्शन करता है पूरे साल के दौरान उसे ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इस वर्ष का ये पुरस्कार दिया गया है केरला को। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। और इस पुरस्कार वितरण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक नया टारगेट सेट किया है कि 2030 तक भारत रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में 450 गीगावाट का प्रोडक्शन करने के लक्ष्य के साथ आगे बढ़ेगा। 2030 तक जो लक्ष्य रखा गया है भारत के लिए वो है 450 गीगावाट का। ठीक, इससे पहले क्या आप पढ़ते रहे हो? इसके पहले जो टारगेट था 2022 तक का था, उसमें था 175 गीगावाट। दोनों रिन्यूएबल एनर्जी से ही संबंधित हैं। 175 गीगावाट का लक्ष्य है भारत का 2022 तक अचीव करने का, और ये रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित 175 गीगावाट भारत बनाएगा 2022 तक। और नए लक्ष्य को जो रखा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वो है 2030 का। 2030 तक भारत रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में 450 गीगावाट के लक्ष्य के साथ आगे बढ़ेगा। और अपने सबसे प्रभावी राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार के लिए, प्रभावी ऊर्जा संरक्षण कार्यक्रम के लिए केरल को प्रथम पुरस्कार दिया गया। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। मूव।